जिले का अन्नदाता समय समय पर खाद, बीज, बिजली, पानी के लिए परेशान होता रहता है। किसानों की समस्याएं जस की तस बनी हुई हैं। सरकारें किसानों को समय पर खाद बीज उपलब्ध कराने का वादा तो करती है, लेकिन किसानों को उपलब्ध कराने के नाम पर बिचौलियों की तिजोरियां भरी जा रही हैं। वर्तमान समय में किसानों को यूरिया खाद की आवश्यकता है, लेकिन किसानों को खाद नहीं मिल पा रही है, जिसके चलते किसान लंबी लाइनें लगाकर खड़ा रहता है। किसानों ने बताया कि सोसाइटी में किसानों को खाद नहीं मिल रही है, जबकि दुकानदारों के यहाँ जमकर भंडार है, जिनके द्वारा मोटी रकम लेकर किसानों की जेब में डाका डाला जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर सरकार के पास खाद की कमी है तो किसानों को नहीं मिल रही है, लेकिन बिचौलियां जो बाजार में खुले बाजार में खाद बेच रहे हैं उनके पास कैसे भंडारण है। निश्चित तौर पर सोसाइटी की खाद बाजारों में बेची जा रही है, जिनके द्वारा किसानों को चूना लगाया जा रहा है। दिखाते हैं कृषि उपज मंडी कढ़ैया में किसानों की लाइन और सुनाते हैं किसानों का क्या कहना है।
मेरा नाम अतुल मिश्रा है, मैं ग्राम पटना से आया हूँ, यहाँ से 25 किलोमीटर दूर। और जो यहाँ पे है लगातार हम कई महीनों से आ रहे हैं, डीएपी की लगातार समस्या बनी हुई है। सर अगर ये कहना है कि डीएपी नहीं है तो डीएपी फिर व्यापारियों के पास पर्याप्त मात्रा में है, जो ते-, साढ़े तेरह सौ रुपये बोरी सोसाइटी में है, वही डीएपी पंद्रह सौ रुपये बोरी, अ, व्यापारी खुलेआम बेच रहे हैं। अगर सरकार कहती है कि हमारे पास डीएपी नहीं है, फिर व्यापारियों को कौन दे रहा है? इसकी जवाब 2023 में जनता देगी।
अठारह छियालीस खाद के लिए जनता परेशान है, किसान परेशान है और ये बीस बीस जीरो तेरह देते हैं, इसमें कुछ फ़ायदा नहीं होता किसानों को। राखड़ जैसी है, राखड़ डाल दे चाहे इसको डाल दे, बस हम यही चाहते हैं हम लोग कि मतलब अठारह छियालीस खाद आए सोसाइटी में, पर्याप्त किसान को मिले।
कौन कौन सी खाद यहाँ उपलब्ध है, कौन सी नहीं है?
यहाँ खाद यूरिया उपलब्ध है और बीस बीस जीरो तेरह है, यही है, एन पी के की है, कोई एक आई है, और अठारह छियालीस की मांग है किसान की, जो फ़ायदा करती खेत के लिए, वो नहीं मिल रही है।
उसको क्या बोलते हैं?
वो डी ए पी है, डी ए पी, और बनिया के पास मिल रही है, लेकिन ओवर रेट में मिल रही है, पंद्रह सौ रुपये बोरी मिल रही है खुले बाज़ार में।
और यहाँ नहीं है, गोदाम में नहीं।
यहाँ नहीं है, यहाँ बोलते हैं यहाँ नहीं है।